अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NOORANI KHABAREN में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, समाज में एक ऐसा तबका है जो हर चीज़ को हिंदू मुसलमान के चश्मे से देखता है और उनका मकसद रहता है कि वो हर चीज़ का राजनीतिक फ़ायदा उठा सकें। ऐसा ही उन्होंने कोरोना वायरस की बीमारी को लेकर भी कोशिश की। देश में हो रही घटनाओं को देखकर भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि लोगों ने किस तरीके से इसे भी हिंदू मुसलमान कर दिया, जिसमें हमारे देश के टीवी चैनलों की मुख्य भूमिका रहती है और माहौल को ख़राब करने में वो पूरी जी जान से मेहनत करते हैं। लेकिन जो हमारे देश की हकीकत है, जो हमारे देश की पहचान है, जो हमारे देश की हिंदू मुस्लिम एकता और प्यार मोहब्बत की जो ताकत है, जो सदियों से लोग यहाँ रहते हैं, वो कभी ना तो ख़त्म हुई है और ना ही ख़त्म होगी। हिंदुस्तान की गंगा जमुनी तहज़ीब हमेशा हमेशा रहेगी और देश में कोई ना कोई शख्स आए दिन ऐसा कारनामा करता रहता है जिसे देखकर इन सांप्रदायिक तत्वों में भी बेचैनी पैदा हो जाती है। आज हम आपको कर्नाटक के दो मुस्लिम भाइयों के बारे में बताएंगे जिन्होंने लॉकडाउन के अंदर लोगों की मदद करने के लिए 25 लाख रुपए में अपनी संपत्ति को बेच दिया और देश को भाईचारे का पैगाम दिया और उसी दिन से सभी धर्मों के लोगों के लिए खाने का प्रबंध कर रहे हैं। हम NOORANI KHABAREN की ओर से इन दोनों भाइयों को सलाम करते हैं। दरअसल कर्नाटक के कोलार ज़िले में दो व्यवसायी भाइयों, जिनमें तजामुल पाशा और मुजम्मिल पाशा ने गरीबों को खाना खिलाने के लिए 25 लाख रुपए में अपनी ज़मीन बेच दी। देश भर में कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते हुए तालाबंदी के बीच लोगों की मदद करने के लिए उन्होंने ये पहल की। दरअसल कोलार में दैनिक वेतन भोगी मजदूरों और उनके परिवारों को लॉकडाउन के दौरान पीड़ित होने पर भाइयों ने कहा कि उन्होंने अपनी ज़मीन बेचने का फैसला किया और बड़ी संख्या में गरीब लोगों के लिए आवश्यक अनाज खरीदा। फिर उन्होंने अपने घर के बगल में एक तंबू लगाकर मजदूरों और बेघर लोगों के लिए भोजन बनाने के लिए सामुदायिक रसोई शुरू की। तजामुल पाशा ने कहा, हमारे माता-पिता का निधन जल्दी हो गया। जब हम कोलार में अपने नाना-नानी के स्थान पर शिफ्ट हुए तो समुदाय हिंदू, सिख, मुस्लिम सभी लोगों ने हमें बिना किसी धार्मिक पूर्वाग्रह के जीवित रहने में मदद की।
पाशा बंधु केले की खेती और अचल संपत्ति में बिजनेस करते हैं। तजाम्बुल पाँच साल के थे और मुजाम्मिल तीन साल के थे जब उन्होंने अपने माता पिता को खो दिया था। उन्हें चिकबैलपुर से कोलार जाना पड़ा, जहां उनकी दादी रहा करती थी। हम गरीबी में लाए गए थे। हम सभी समुदायों और धर्मों के लोगों के समर्थन के कारण बच गए। हमने सामाजिक समझौतों पर हस्ताक्षर किए और इसे हमारे मित्र को सौंप दिया, जिन्होंने हमारी साइट खरीदी और हमें पैसा दिया। भाइयों ने कहा, लॉकडाउन खत्म होने के बाद और भूमि रजिस्ट्रार का कार्यालय खुलने के बाद ज़मीन को हस्तांतरित करने के शेष काम भी पूरे कर दिए जाएंगे। अब तक दोनों भाई करीब तीन हज़ार परिवारों को खाने पीने की ज़रूरी चीज़ों की आपूर्ति कर चुके हैं। कोलार प्रशासन ने उनके स्वयं सेवकों के लिए पास जारी किए हैं ताकि वो कठिन समय में गरीब लोगों की मदद कर सकें। आपको ये भी बता दें कि भारत में कोरोना संक्रमितों की संख्या फ़िलहाल तीस हज़ार के आसपास पहुंच चुकी है, जबकि लगभग 800 से 900 लोगों की मृत्यु भी हो चुकी है। नाजरीन, NOORANI KHABAREN की ओर से हम इन दोनों भाइयों को सलाम करते हैं। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इन दोनों भाइयों के ऊपर अपनी रहमत बनाए रखे। नाजरीन, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें। नाजरीन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।